Hello everyone, welcome to O T S. So guys, जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह छह बजे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पे हम लोग कवर करते हैं दोस्तों डेली इंपॉर्टेंट करंट अफेयर, जहां पे हम लोग इंडिया के लीडिंग न्यूज़पेपर है जो कि कवर करते हैं, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Financial Express, Jansatta, ये सारे के सारे न्यूज़पेपर है जो कि कवर करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आप इसे रेगुलर देखते होंगे, शेयर करते होंगे अपने दोस्तों के साथ में, अपने फ्रेंड्स के साथ में, ताकि सभी लोगों को एक अच्छा करंट अफेयर सेशन मिल सके और डे बाय डे वो अपनी नॉलेज जो है वो इंक्रीज कर सके। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि पिछले वीक का जो हमारा करंट अफेयर है वो नहीं हो पाया था, है ना। पिछले वीक जो है वो मैं आपके लिए जो क्लासेस है वो नहीं ले पाया था। तो अब पिछले वीक की शुरुआत है जो कि मैं आप लोगों के लिए कर रहा हूँ। जैसे कि आज संडे था और आपको मालूम है संडे और मंडे दोनों का न्यूज़पेपर मैं अगले दिन करवाता हूँ, मंडे को मॉर्निंग में छह बजे। तो कल तो मंडे है, तो हम लोग आज का और कल का न्यूज़पेपर तो कल कवर कर लेंगे। लेकिन जो पिछले वीक का रहा है अपना ट्वेंटी सिक्स का, twenty seven, twenty eight, twenty nine, thirty, है ना, उसके बाद में वन टू, तो मतलब कई सारे दिनों का जो अपना रहा है ना, उसको हम लोग जो है डे बाय डे कवर करेंगे। मैं आज आपको ट्वेंटी सिक्स ऑफ जून का कवर करवा रहा हूं। उसके बाद में ट्वेंटी सेवन से लेकर, है ना, आ, जो आपका परसों तक का था, है ना, परसों अपन ने क्लास करी थी ना, तो आज डेट हो गई आपकी कितनी हो गई, आज दस हो गई ना, तो यानी कि सेवन तक के आसपास का जो है ना वो मैं आपको दस दिन का एक साथ है जो कि आपको वन लाइनर में करवा दूंगा। टेन डेज का जो आपका करंट अफेयर होगा उसको मैं एक आपके लिए वन लाइनर लेके आऊंगा, जिसके अंदर हम लोग उसको कंप्लीट है जो कि कर लेंगे। समझ गए? तो एक तो ये वाला आपका पूरा कवर हो ही जाएगा twenty six of June, twenty five तक का मैंने आपको करवा दिया था पहले, ट्वेंटी सिक्स का हम लोग आज कर रहे हैं। ट्वेंटी सेवन से लेकर सेवन्थ ऑफ जुलाई का जो है हम लोग एक साथ है जो कि वन लाइनर का करंट अफेयर मैं आपको दूंगा, जिसमें सारे इंपॉर्टेंट इश्यूज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके लिए आ जाएंगे। उसके अलावा एट्थ ऑफ जुलाई से फिर आपकी क्लासेस जो है वो रेगुलर हो ही रही है। एट्थ को भी ली थी, नाइन्थ को भी ली है और टेंथ जो आज है आज भी अपन ने कवर करी है। समझ गए? तो आज है ना, आज का अपन कल न्यूज़पेपर कवर कर ही लेंगे। ओके, तो आपके टाइटल में तो twenty six and twenty seven लिखा हुआ है, लेकिन एक्चुअली में ट्वेंटी सिक्स का ही न्यूज़पेपर है। ज्यादा न्यूज़ थी इसलिए मैं ट्वेंटी सिक्स का ही कवर कर पाया आप लोगों के लिए। ट्वेंटी सेवन जो है मैं यहाँ पे कवर नहीं कर पाया क्योंकि ऑलरेडी ट्वेंटी सिक्स के अंदर काफी इंपॉर्टेंट है जो कि इश्यूज कवर थे ऑलरेडी। ठीक है guys, good morning, good morning, good morning everyone. तो चलिए शुरुआत करते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं ये सारे के सारे आपके एग्जाम है। अगर आप इसमें से किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये सेशन आपको देखना चाहिए, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो प्रीवियस डे के क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, तो वो जो कि है नहीं, मतलब है ना, ट्वेंटी सिक्स का हम लोग कवर कर रहे हैं तो ट्वेंटी फाइव के तो अपन लोगों ने कर लिए थे। कोट ऑफ the day देखेंगे, उसके बारे में साथ के सारे सारे न्यूज़पेपर है जो कि हम लोग कवर करने वाले हैं। लास्ट में जाने से पहले कुछ सवाल है जो कि आपको देके जाने वाला हूं। अगर आप smile for all society dot O R G अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, आप एक वॉलंटियर भी बन सकते हैं। अगर आप महाराष्ट्र के चंद्रपुर जिले से रहते हैं तो डेफिनेटली दोस्तों एक वॉलंटियर का फॉर्म फिल करिएगा, वहाँ पे बहुत ज़रूरत है। इसके अलावा हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन लेकर एक बच्चे की एजुकेशन भी आप स्पॉन्सर कर सकते हैं। आज का कोट ऑफ the day है, life doesn't require that we are the best, only that we try our best. एक बहुत ही अच्छी बात यहाँ पे बोली गई है। देखो जिंदगी में कभी भी ये नहीं चाहिए होता कि आप हमेशा बेस्ट बने रहें, आप हमेशा बेस्ट करें, ऐसा कुछ भी नहीं होता, क्योंकि वो पॉसिबल भी नहीं है ना यार, है ना। आप समझो, मतलब अगर आपको लगता है कोई एम एल ए बहुत बहुत ऊपर है तो एम एल ए के ऊपर एम पी होते हैं, एम पी के ऊपर है ना कैबिनेट होता है, कैबिनेट के ऊपर फिर प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री भी इंटरनेशनली जाके फिर और भी बहुत सारे प्रधानमंत्री। तो इस तरीके से कोई भी चीज़ जो है अभी कभी भी आप जो है किसी भी चीज़ में हमेशा बेस्ट रहोगे ये पॉसिबल है। लाइफ के अंदर ये चीज़ ज़रूरत भी नहीं है। ज़रूरी क्या है लाइफ के अंदर कि आप अपना हमेशा बेस्ट है जो कि ट्राई करो। तो अपन हमेशा बेस्ट ही रहे तभी काम करें, बेस्ट बने तभी काम करें, ऐसा कभी नहीं होता। अगर आप बहुत ही इंटेलिजेंट हो, टेंथ ट्वेल्थ में बहुत ही अच्छी परसेंटेज आई है तभी आप प्रिपरेशन करो, ऐसा कोई रिक्वायरमेंट नहीं होता। आप अपना बेस्ट जो डजेंट मैटर आपके टेंथ ट्वेल्थ में कितनी परसेंटेज थी, कॉलेज में कितनी परसेंटेज थी, अगर आज से आपने पढ़ना स्टार्ट किया है तो आप अपना बेस्ट दे सकते हो और आप कोई भी एग्जाम क्रैक कर सकते हो, समझ गए। तो अपना बेस्ट देने की कोशिश किया करो यार। अगर आपने ये काम कर दिया अपनी जिंदगी में, चाहे आप कहीं पर भी हो, किसी भी जगह पर हो, कोई भी काम कर रहे हो, अगर आपने ये काम कर दिया तो यकीन मानिए आपका खुद का सेल्फ डेवलपमेंट तो होगा ही होगा, लेकिन जो आपके रिजल्ट निकल के आएंगे ना उस काम के, वो बहुत ही अमेजिंग निकल के आएंगे। ओके, तो कभी भी जिंदगी में ये रिक्वायरमेंट नहीं होती कि हमेशा हम लोग we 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 be the best वो हमेशा रहे, लेकिन आर एफर्ट जो है वो should be the best, that is more important. तो उम्मीद करता हूँ कि आप जो भी काम कर रहे हैं जिंदगी के अंदर अपने एफर्ट्स बहुत अच्छे तरीके से लगाएंगे। जितना एफर्ट्स लगाओगे उतने टेंशन भी कम होती जाएगी, आपको उतना स्ट्रेस भी नहीं होगा, because आपके पास एक ही चीज़ है ना, क्या है और एफर्ट्स लगाना, ठीक है। तो एफर्ट्स के अंदर कमी मत छोड़ो, इसके अलावा बाकी सब चीजें जो है वो परफेक्ट रहेगी। आगे बात करते हैं द हिंदू के फ्रंट पेज पे, तो आप देख सकते हैं ट्वेंटी सिक्स ऑफ जून का न्यूज़पेपर है, संडे का न्यूज़पेपर है, लास्ट वाला संडे है कुल मिला के, है ना, और लास्ट टू लास्ट संडे। इसके अंदर हमने सबसे जो पहले इंपॉर्टेंट थी वो तो आपको मालूम ही है, महाराष्ट्र वाला तो इशू चल ही रहा था, वो यहाँ पे कवर किया गया है। यहाँ पे तिस्ता और एक फॉर्मर I P S officer को डिटेन कर लिया गया। एक्चुअली के अंदर ये मुद्दा क्या था कि देखो ये जो तिस्ता सेटलवर्ड है ना, ये जो लेडी है, ये लेडी वो लेडी है जिसने गुजरात जब राइट्स हुए थे दो हज़ार दो के अंदर, तब एक कांग्रेस एम पी की भी हत्या हो गई थी उस राइट्स के अंदर। उनका नाम था जाकिया जाफरी, उनकी विडो का नाम है, है ना। और एक जाफरी करके एक एक एम पी थे, उनकी भी मृत्यु हो गई थी उस राइट्स के अंदर। एक सोसाइटी के अंदर जो है गुलबर्ग सोसाइटी थी जिसके अंदर साठ सत्तर लोगों की मृत्यु हो गई थी उसके अंदर, है ना। तो उनका जो सबसे पहले केस जो लेके आया था वो यही लेके आई थी। इनका जो एन जी ओ था एक, उस एन जी ओ के तहत इन्होंने केस रजिस्टर किया था और उसके बाद में काफी जो है गुजरात राइट्स के विक्टिम के लिए काम किया था। ओके, इसके बाद में इन्होंने अभी रिसेंटली जो है वो हाई कोर्ट के अंदर भी पिटीशन डाली थी, जो कि मोदी जी के खिलाफ और भी कई सारे आ, लोग थे गुजरात के उनके खिलाफ। तो पहले तो उनको हाईकोर्ट से रिलीफ मिली, फिर स्टेट सुप्रीम कोर्ट में चला गया। सुप्रीम कोर्ट ने जो एस I T की रिपोर्ट थी उसके आधार के ऊपर बताया कि गुजरात राइट्स के अंदर जो है उनका उनको क्लीन चिट है जो कि दे दी थी और बिल्कुल क्लोजर रिपोर्ट है, रिपोर्ट को जो है वो क्लोज कर दिया था। उसके ये फैसला तो आपको मालूम ही होगा, ये हमने बात भी करी थी। उसके अगले दिन ही क्या हुआ कि इनके ऊपर भी कई सारे चार्जेस है जो कि लगाए गए, जैसे कि एक तो क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी करने का है ना, इसके अलावा और भी फॉर्जरी, फॉर्जरी का मतलब होता है जब आप फेक डॉक्यूमेंट बनाते हो, है ना, इनका एन जी ओ है तो एन जी ओ के अंदर पैसे इधर उधर करने का, खुद के लिए यूज करने का, तो ये सारे कई ऐसे चार्जेस जो कि इनके ऊपर लगा के इनको डिटेन किया गया। एक फॉर्मर I P S officer भी था जो कि इनके साथ में इस केस के अंदर इंक्लूड था दो हज़ार दो के राइट्स केस के अंदर, तो उनको भी डिटेन जो है यहाँ पे कर लिया गया। तो ये यहाँ पे बताया गया, पेपर के लिए कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, आपकी जनरल इन्फॉर्मेशन के लिए जरूरी था, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे इसके बारे में बता दिया। आगे बात करते हैं, यहाँ पे बी एस पी जो है वो भी मुर्मू जी को सपोर्ट करेगी। इसके अलावा यहाँ पे पॉल्यूटेड यमुना, ये कोई आइस नहीं है यार, मैं पहले भी दिखा चुका हूँ, ये आइस नहीं है, ये फॉर्म है जो कि यमुना के अंदर पॉल्यूशन की वजह से देखने को मिलता है। इसके अलावा फ्लाइट की कॉस्ट बताई गई है पचास प्रतिशत तक एयरलाइंस ने जो अपनी कॉस्ट है वो बढ़ा दी है, वो यहाँ पे दिखाया गया है। ये वाली न्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि साइंटिस्ट ने दोस्तों वार्न किया कि हमारे देश में जीका स्प्रेड है जो कि हो सकता है। पंद्रह सौ बीस सैंपल है जो कि कलेक्ट करे गए हैं पंद्रह सौ पेशेंट में कंट्री में से। तो जो हमारा नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी है जो पुणे है, उनके साइंटिस्ट के द्वारा ये बात बोली गई है। तो इसके बारे में बात करेंगे, बहुत ही जबरदस्त न्यूज है, ठीक है, और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। तो यहाँ पे देखिए उन्होंने रेज किया है अलार्म, किसके लेकर, spread of the Zika virus को लेकर। उन्होंने बोला है कि भाई बारिश आती है तो देखो डेंगू के, चिकनगुनिया के, है ना, मच्छर जो है वो ज्यादा हो जाते हैं पानी के आसपास, तो अपने घर के आसपास पहली बात तो पानी इकट्ठा मत होने दिया करो। ऐसी कोई भी जगह जो कि आपके घर के अंदर या घर के आसपास है तो वहां पे सबसे पहले पानी मत इकट्ठा होने दो, क्योंकि चिकनगुनिया, डेंगू इसके होने के सबसे बड़े बड़े कारण पहले वही बनते हैं, क्योंकि मच्छर वहां पे ज्यादा होते हैं। तो डेंगू और चिकनगुनिया तो मानसून में देखने को मिलता है। उसके अलावा यहाँ पे जीका के बारे में बताया गया, कई सारे स्टेट और यूनियन टेरिटरीज जो है वहां पे अभी तक जो केसेस जो रिपोर्ट नहीं करे गए ना, वहां पर भी जो है लोकल ट्रांसमिशन है जो कि हो सकता है। ये बात है जो कि यहाँ पे बोली गई है। उन्होंने बोला है कि साइंटिस्ट ने बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हम लोग सर्विलेंस के ऊपर ध्यान दें, है ना। अभी दिल्ली, झारखंड, राजस्थान, पंजाब, तेलंगाना, इन राज्यों के अंदर तो ऑलरेडी केसेस जो है वो केरला, महाराष्ट्र, यू पी यहाँ पे देखे जा चुके हैं। गुजरात में सोलह सत्रह में आए, तमिलनाडु में, तो कई जगह पे राज्यों में पहले आ चुके हैं। तो ये क्या है, एक वेक्टर बॉर्न वायरस है जो कि किसके द्वारा ट्रांसमिट किया जाता है, मच्छर के द्वारा। कौन से मच्छर है, एंडेस मॉस्किटोज, जो एंडेस एगेस्पिटी जो मॉस्किटो है, है ना, जो फीमेल मॉस्किटो है, उसके द्वारा इसको ट्रांसमिशन है जो कि किया जाता है। एक और है एल्बो पिक्टस, एल्बो पिक्टस है और एग्जिपिटी, ये दो आपके आ, है ना, मच्छर है जिसके द्वारा ये ट्रांसमिशन किया जाता है। एंडिस मॉस्किटोज है, इनके द्वारा ट्रांसमिशन किया जाता है। ठीक है गाइस, तो कई सारे सैंपल है, ब्लड सैंपल और बाकी सब यहाँ पे कलेक्ट करेगा। और वही बताया गया है कि यहाँ पे कई सारे राज्य जो है इसकी रडार के ऊपर है, तो आने वाले दिनों के अंदर केसेस ना बढ़े इसलिए पहले से जो है वो यहाँ पे वार्न किया गया है इन चीजों को लेकर। समझ गए आप। यहाँ पे देख सकते हैं ये जीका वायरस है, मॉस्किटो बाइट से ट्रांसमिट होता है। पांच में से एक जो है उन लोगों को इन्फेक्ट करने की उसकी पॉसिबिलिटी है। सिम्टम्स सात दिन के अंदर देखने को मिलते हैं, कोई ट्रीटमेंट या वैक्सीन इसकी अवेलेबल नहीं है। सिम्टम्स वही है, फीवर आना, रैशेज होना, पेन होना, वो सब जो है वो देखने को मिल सकता है। और इसके अंदर डेथ भी हो जाती है इसके अंदर, है ना। ठीक है, चलिए, तो पहली बार इसको कहां पर पता किया गया था? नाइनटीन फोर्टी सेवन में। ध्यान रखिएगा, पेपर में पूछेंगे कहां पर पहली बार जीका वायरस मिला था, तो नाइनटीन फोर्टी सेवन में कहां पे? युगांडा के अंदर मिला था। बंदरों के अंदर जो है वो सबसे पहले मंकी के अंदर है जो कि ये देखने को मिला था। उसके बाद में फिर ये उन्नीस सौ बावन में वापस युगांडा में पहुंच गया, तंजानिया में पहुंच गया, फिर अफ्रीकन में पहुंचा, धीरे धीरे अफ्रीकन बाकी कंट्रीज से पहुंचते पहुंचते दुनिया में फैल गया। ट्रांसमिशन के बारे में बात करें तो मैंने आपको बता दिया, इजिप्ती जो वायरस जो आपके मॉस्किटोज है एडिस इजिप्ती, उसके द्वारा ये ट्रांसमिशन है जो कि किया जाता है। ये सेम मॉस्किटो है जो कि आपके dengue, chikungunya, yellow fever, ये सारे के सारे एक ही मच्छर के द्वारा किए जाते हैं। मतलब इनके ये एक्चुअली में होता क्या कि मच्छर किसी इन्फेक्टेड पर्सन को काटेगा, उसका ब्लड आपके पास लेके जाएगा, आपको काटेगा तो वो क्या बन जाएगा, एक वेक्टर, एक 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 ट्रांसमीटर के तौर पे काम करता है, वो ट्रांसमिशन का काम करता है। समझ गए मेरी बात? ऑल राइट, ठीक है। सिम्टम्स के बारे में मैं आपको बता चुका हूं ऑलरेडी, जो मैंने आपको बताया, फीवर होना, रैशेस होना, पेन होना, ये सब जो है वो देखने को मिलता है। और प्रेगनेंसी के टाइम पे अगर किसी के जीका वायरस हो जाए तो बच्चा जो है ना उसका हेड जो है वो भी बहुत छोटा होता है, इसको बोलते हैं मैक्रोसिफिली, ये होता है स्मॉलर देन नॉर्मल हेड। तो जो है सिर का जो साइज होता है वो बहुत छोटा होता है मतलब। ठीक है गाइस, ऑल राइट। ट्रांसमिशन का मैं आपको बता चुका हूं, कोई भी ट्रांसमिशन की अभी तक पॉसिबिलिटी नहीं, मतलब ट्रीटमेंट की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट चलते हैं, पेज नंबर छह की तरफ चलते हैं। यहां पे अगर हम लोग बात करेंगे तो हम लोग देखेंगे केरला के बारे में डिस्कशन करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू है। कर्नाटका के बारे में भी बात करेंगे। केरला ने क्या किया है, खुद की आई you C N की रेड लिस्ट है जो कि जारी करी है। देखो आपको मालूम होगा, एक बार वीडियो शेयर कर देना गाइस, संडे है तो क्या सब लोग सो रहे हो क्या, क्या हो रहा है ये? अरे भाई माना संडे है तो क्या मतलब सब सोते रहोगे क्या? मैं भी तो संडे मैंने भी तो नहीं किया ना, जल्दी उठ के आपको लोग साढ़े चार बजे उठ के कॉन्टेंट वॉन्टेंट बनाए। तो एक बार शेयर कर दो यार, बाकी लोग भी जो सो रहे हैं उनको भी पास भी भेज दो। चलो तो देखो, सबसे पहले एक और इंपॉर्टेंट बात यह है कि आई you C N की जो रेड लिस्ट है ना, ये तो इसके बारे में आपको मालूम ही होगा। इसके अंदर दुनिया के अंदर नौ कैटेगरीज ऐसे होती है जिसके अंदर हर स्पीशीज को इंक्लूड किया जाता है। समझ गए मेरी बात? कौन सा ऐसा स्पीशीज है वो कौन सी कैटेगरी में दुनिया से खत्म हो चुका है, खत्म होने वाला है, खत्म होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है, इस तरीके की लिस्ट है जो कि बनाई जाती है ताकि हम उन स्पीशीज के ऊपर काम कर सकें, जनजाति के ऊपर, उन स्पीशीज के ऊपर हम लोग क्या कर सकें, ठीक है, उसके ऊपर काम कर सके और उसको बचाने की कोशिश कर सके। तो ये तो होती है इंटरनेशनली, है ना। स्विट्जरलैंड के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। एक लाख से भी ज़्यादा स्पीशीज है जो कि इसके अंदर इंक्लूड कर रखे हैं हमने। अब केरला ने क्या किया है कि केरला ने खुद की लिस्ट बनाई है ऐसे बर्ड्स की जो कि कोई भी एंडेंजर्ड या फिर थ्रेटेंड वाली जो है वो कंडीशन के अंदर है आज के टाइम पे। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो केरला ने बोला है कि वो खुद की एक रेड लिस्ट है जो कि बर्ड्स की बनाएगा। केरला की मॉनिटरिंग कलेक्टिव एक एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है और बर्ड काउंट इंडिया, उन्होंने रीजनली जो है ना वो सर्वे किया है और पहला ऐसा राज्य बनेगा केरला देश के अंदर जिसकी खुद की जो है वो क्या होगी, रेड लिस्ट होगी। समझ गए मेरी बात, खुद की रेड लिस्ट होगी। आई you C N जो है इनके क्राइटेरियाज आप देख सकते हैं, इनके पांच मेन क्राइटेरियाज होते हैं। आई you C N इनके, इन्होंने ये बोला है कि देखो आई you C N तो बहुत ही ब्रॉडर लेवल के ऊपर जो है वो चेक करता है, लेकिन हम लोग जो है वो रीजनल लेवल के ऊपर चेक करेंगे तो हमारे कई सारे और भी डाटा निकल के आएंगे, हमें रियल जो फैक्ट्स है उनके बारे में पता लगेगा। समझ गए मेरी बात? तो ये सारी बात थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो तो पॉपुलेशन साइज अगर रिड्यूस होता है दस साल के अंदर तीन जनरेशन तक तो उसको इंक्लूड किया जाता है। ज्योग्राफिकल एरिया जो है वो इंक्लूड किया जाता है आई you C N के पांच मेन क्राइटेरिया में। स्मॉल पॉपुलेशन साइज डिक्लाइन हो रही है क्या, है ना, कई सारे एनालिसिस करे जाते हैं। तो ऐसे पांच क्राइटेरिया है जो कि ये लोग इंक्लूड करते हैं। केरला के अंदर अगर बात करें तो आई you C N के रेड लिस्ट के हिसाब से पैंतीस थ्रेटेंड स्पीशीज जो बर्ड की है ना वो देखने को मिलते हैं। कितने टोटल मिला के पैंतीस देखने को मिलते हैं, जिसमें रेड हेडेड वल्चर भी है, व्हाइट रैम्ड वल्चर भी है। ये बहुत ही क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, यानी कि ये तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जो है दुनिया से जाने वाली कगार के ऊपर है, रेड हेडेड और व्हाइट रैम्ड। इसके अलावा और भी कई सारे स्पीशीज है जो कि इसके अंदर इंक्लूड कर रखे हैं। ठीक है गाइस, तो ये बात आपको यहाँ पे ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो इन्होंने खुद ने जो है वो असेसमेंट किया है और खुद ने ही जो है ये लिस्ट है जो कि बनाएंगे। और केरला की बर्ड एटलस इन्होंने ऑलरेडी बना रखी है, जहां पे तीन लाख रिकॉर्ड है तीन सौ इकसठ स्पीशीज के, जिसमें से चौरानवे तो बहुत ही रेयर है, है ना। इन्होंने खुद ने जो है एक एटलस है जो कि ऑलरेडी बना रखी है। अब अगर आप देखोगे तो आई you C N की जो रेड लिस्ट है उसमें इस तरीके से कैटेगराइजेशन किया जाता है। एक तो होता है एक्सटेंट, ये तो दो जो है वो, एक तो देखो तीन तीन छह सात आठ, एक और नौ कैटेगरीज है जो कि टोटल होती है। तो एक्सटेंट की बात करें तो ये तो पूरी वो है जिन जो कि दुनिया में बचे नहीं है, आज के टाइम पे आप देख ही नहीं सकते। एक्सटेंट इन the wild है जो कि है तो सही, लेकिन वाइल्ड के अंदर, वाइल्ड लाइफ के अंदर खत्म हो चुके हैं। क्रिटिकली एंडेंजर्ड है जो कि दुनिया में जाने की कगार के ऊपर है। फिर आता है थ्रेटेंड। थ्रेटेंड के अंदर भी तीन कैटेगरी होती है, क्रिटिकली होती है, एक आपकी एंडेंजर्ड होती है और एक वल्नरेबल होती है। समझ गए? तो इसमें भी तीन जो है आपको थ्रेटेंड में देखने को मिलते हैं। फिर आपके लीस्ट कंसर्न, इनके अंदर जो आता है ना उसके अंदर लोड लेने की जरूरत नहीं होती है। सबसे लास्ट होता है लीस्ट कंसर्न, है ना, इनका कोई ज्यादा इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है क्योंकि ये अच्छा खासा इनका अमाउंट है जो कि देखने को मिलता है, लेकिन अगर ध्यान नहीं रखा गया तो आने वाले कुछ सालों में हो सकता है कि ये भी आगे बढ़ जाए। तो इस तरीके से ये बनाया जाता है। ठीक है गाइस, ओके, तीन तीन छह और ये तीन नौ, ये देख सकते हो, ये टोटल नौ है, ये एक्सटिंक्ट है और वो लास्ट है not evaluated. फिर आता है डाटा डेफिशिएंट है, डाटा एरिया, फिर लीस्ट कंसर्न, नियर थ्रेटेंड, है ना, इस तरीके से ये चलता है। तो तीन दो तीन दो इस तरीके से जो है नंबर देखने को मिलते हैं। तो अभी आई you C N की रेड लिस्ट के बारे में मैं बात करूँ ना, तो यहाँ पे एक लाख पांच हजार स्पीशीज है जो कि आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है, जिसमें से अगर आप देखोगे तो तीस हजार के आसपास तो ऐसे हैं जो कि दुनिया से टाटा बाय बाय होने की कगार के ऊपर पहुंच गए। मतलब बहुत बड़ी बात है यार, एक लाख में से तीस हजार, सोचिए अगर अपनी आने वाली जनरेशन उनको देख ही नहीं पाएगी तो मतलब कितनी अजीब बात है यार। ये तो वही वाली बात हो गई कि आज के टाइम पे आप छोटे वाले मोबाइल फोन जो है वो नहीं देख पाते, तो फिर सिर्फ पिक्चर में दिखाना पड़ता है अभी वाली जनरेशन को कि ऐसे भी मोबाइल फोन पहले आया करते थे छोटे छोटे से, है ना। तो वैसी बात हो जाएगी अगर मान लीजिए टाइगर या कोई भी अगर नहीं रहा तो फिर कितने अजीब बात है यार कि वो जनरेशन देख ही नहीं पाएगी, ठीक है। तो बहुत सारे स्पीशीज जो है वो अभी भी किसके अंदर है, एक्सटिंक्शन वाले लिस्ट के अंदर है। आप देख सकते हो जापान के पचास परसेंट जो फ्रेश वाटर फिशेज हैं वो ऑलमोस्ट जाने की कगार के ऊपर है। बहुत ही अलार्मिंग कंडीशन है जो कि मरीन एनिमल की मेजरली देखने को मिलती है। आई you C N के बारे में बात करें तो नाइनटीन फोर्टी एट के अंदर इसका फॉर्मेशन हुआ था। इसका मुख्यालय कहां पर है, स्विट्जरलैंड के अंदर है। दुनिया में है ना नियर बाय एक सौ इकहत्तर के आसपास कंट्रीज हैं, इकहत्तर नहीं ऑलमोस्ट पूरी दुनिया ही इसके अंदर इंक्लूडेड है, जहां पे हर कंट्री के मोस्ट कंजर्वेशन स्टेटस है प्लांट और एनिमल स्पीशीज को दिया जाता है, ठीक है गाइस, ध्यान रखिएगा। आगे बात करते हैं जो कि एक और नए अवार्ड को लेकर है। ईद मुबारक हो एवरीवन, आज ईद भी है ना, वैसे संडे है ना आज, हाँ, तो हैप्पी ईद एवरीवन। चलो एक बार वीडियो को शेयर कर देना गाइज। ऑलराइट, आगे बात करते हैं जो कि कर्नाटका को लेकर। देखो भाई, कर्नाटका ने एक नया अवार्ड है जिसकी घोषणा करी है। कर्नाटका का वो अवार्ड कौन सा है, जो कि कर्नाटका के अंदर जो बैंगलोर के जो फाउंडर माने जाते हैं, है ना, केम्पेगौड़ा जी, उनके नाम के ऊपर एक नया अवार्ड है जो कि घोषित किया गया है, जिसमें तीन लोगों को ये अवार्ड है जो कि पहली बार में दिया जाएगा। तो कर्नाटका गवर्नमेंट ने फॉर्मर कर्नाटका के जो चीफ मिनिस्टर है एस एम कृष्णा, एक तो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर थे, एक दोस्तों इन्फोसिस के founder N R Narayan Narayan Murthy, और साथ में in former Indian badminton player Prakash Padukone, जो कि प्रियंका पादुकोण के फादर हैं, सॉरी दीपिका पादुकोण के फादर हैं। तो इन तीनों को जो है ना वो केम्पेगौड़ा अवार्ड से सम्मानित करने का अनाउंसमेंट है जो कि किया गया है। ये इसका नाम है केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल अवार्ड। ये दिया जाएगा अगर जो कर्नाटका के लिए जो काम कर रहे हैं, काफी टाइम से उन्होंने कर्नाटका में कंट्रीब्यूशन किया उनके, तो उनको ये अवार्ड है जो कि यहाँ पे सम्मानित किया जा रहा है। तो पहली बार इसकी घोषणा है जो कि करी गई है। पांच लाख रुपए का कैश प्राइज है, एक है ना, एक आपके प्लेग है, साथ में तीन पर्सनालिटीज को इस साल के लिए अब आ, जो है कंट्रीब्यूशन के लिए सेलेक्ट है जो कि किया गया है। ठीक है गाइस, तो अभी जो केम्पेगौड़ा जी की बर्थ एनिवर्सरी आई थी, कितनी तारीख को मनाया जाता है?
ट्वेंटी सेवन्थ और जून को जो है उनकी बर्थ एनिवर्सरी मनाई जाती है, तो उस दिन ये अवार्ड है जो कि घोषणा करी गई है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। ये देख सकते हो ये तीन पर्सन है, नारायण मूर्ति जी हो गए, प्रकाश पादुकोण है और ये एस एम कृष्णा साहब है। चलिए तो कैंपेगौड़ा जी की बात करें तो देखो कैंपेगौड़ा जी विजयनगर जो राजा थे ना, उनके अधीन एक सरदार हुआ करते थे जो कि सोलहवीं शताब्दी के अंदर कर्नाटका के अंदर बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंसिंग पर्सनालिटी थी। उनका जन्म जो है वो पंद्रह सौ तेरह के अंदर हुआ था। यह लंका के पास में एक गांव के अंदर है जो कि उनका जन्म हुआ था। बहुत ही आ, बहुत ही बढ़िया रूलर है जो कि कैंपेगौड़ा माने जाते थे। बहुत ही दिल से बहुत अच्छे थे, लोगों के लिए अच्छा काम किया करते थे, तो अपनी अच्छे काम के लिए बहुत ही फेमस थे। लोग उनको नॉर्मली जो है वो बहुत ही इजीली एक्सेप्ट करते थे और फाउंडर ऑफ बैंगलोर है जो कि उनको माना जाता है। ठीक है गाइस, उन्होंने वाटर टैंक बनाया, उन्होंने सैन्य छावनी बनाई, मंदिर बनाए। ओके, ऐसे शहर का कल्पना उस टाइम पे लोगों ने करी भी नहीं थी, वैसा बैंगलोर है जो कि बनाया उन्होंने। और इसमें बिजनेसेस जो मैन थे उनको भी, बिजनेसेस वालों को भी काफी फायदा है जो कि इस शहर से हुआ था। आज भी हो रहा है, पहले भी हुआ था। ठीक है गाइस, चलिए तो उस टाइम पे क्या हुआ था, उन्होंने खुद ने विजयनगर के रूलर जो थे ना उनको अप्रोच किया था और बोला था कि मैं एक सिटी है जिसका फॉर्मेशन करना चाहता हूँ। तो फिर बेंगलोर की जो है शुरुआत हुई। आप देख सकते हैं पंद्रह सौ बत्तीस के अंदर जो है इसका फाउंडेशन है जो कि रखा गया। उस टाइम पे आठ प्रवेश द्वार और चौड़ी चौड़ी सड़कें हैं जो कि बैंगलोर में बनाई गई थी मतलब। ओके, और ये बोला गया था कि यहाँ पे जस्टिस रहे, यहाँ पे टैक्सेस का कलेक्शन जो है वो अच्छी तरीके से रहे। ओके, जो यहाँ पे अर्बन डेवलपमेंट जो किया गया था ना वो अपने आप में उस जमाने के अंदर बहुत ही ज्यादा मॉडर्न हुआ करता था। उसके बाद में हुआ क्या कि एक कॉइन है जो कि उन्होंने इंट्रोड्यूस कर दिया। कॉइन इंट्रोड्यूस करने के बाद में वहां के जो राजा थे उनसे बिल्कुल भी उनकी नहीं बन पाई। उन्होंने क्या कर दिया, कैंपेगौड़ा जी को, है ना, ये एक्ट है जो कि डिस्प्लेजर एक्ट है जो कि माना गया विजयनगर के किंगडम के राजाओं के द्वारा, और उनको पांच साल की सजा है जो कि उन्नीस सौ पचास साठ के टाइम पे पांच पांच साल की सजा है जो कि उनको जेल हो गई उस जमाने में। ओके, और उसके बाद में तीस डेकेड तक ये रहे मतलब नियर बाय, उसके बाद में भी, और पंद्रह सौ सत्तर के अंदर जो है उनका डेथ हुआ। तो ये पूरी स्टोरी है जो कि कैंपेगौड़ा जी की थी, इनके बारे में बात कर रहे हैं मैं, इनके बारे में बात कर रहे हैं जो कि फाउंडर ऑफ बेंगलुरु है जो कि माने जाते हैं। आगे बात करते हैं पेज नंबर नौ की तरफ चलते हैं। पेज नंबर नौ की बात करें तो यहां पर जो इंपॉर्टेंट है वो है उदयपुर को लेकर। उदयपुर की जो बर्ड विलेज है उसको वेटलैंड के तौर पे डिक्लेयर है जो कि किया गया है। ठीक है गाइस, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, किया जाएगा मतलब। तो यहाँ पे दो लेके, एक तो ब्रह्मा और एक यहाँ पे धांध नाम की। तो यहाँ पे कई सारे माइग्रेटरी बर्ड्स हैं जो कि विंटर के अंदर आते हैं, इसीलिए उदयपुर के इस बर्ड विलेज को जो है वो डिक्लेयर किया जाएगा वेटलैंड। यहाँ पे अब आप बोलोगे सर ये बर्ड विलेज क्यों नाम दिया गया है इसको? देखो यहाँ के जो लोकल कम्युनिटी है ना उन्होंने बहुत काम किया है, उन्होंने बर्ड कंजर्वेशन के ऊपर बहुत काम किया है। इसी वजह से पूरे दुनिया के, यानी कि सेंट्रल एशिया हो गया, यूरोप हो गया, मंगोलिया हो गया, ये जो पूरा रीजन है ना जहाँ से माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं गर्मियों के टाइम पे, वहाँ पे सर्दी बहुत ज़्यादा होती है तो यहाँ पे आते हैं वो, तो इस एरिया के अंदर बहुत ज़्यादा आते हैं मतलब। और फ्लेमिंगो हो गया, व्हाइट टेल्ड लैपविंग हो गया है ना, एक पेलिकन करके होता है, ओके, हैरियर है, मतलब बहुत सारे ऐसे बर्ड है जो कि नॉर्मली देखने को नहीं मिलते, लेकिन यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे बर्ड विलेज है, यहाँ के जो लोकल कम्युनिटी है ना, उन्होंने काफी कंजर्वेशन के ऊपर काम किया। तो मेनार नाम का एक डिस्ट्रिक्ट है उदयपुर में, उदयपुर के अंदर एक मेनार नाम की जगह है, तो उसको राजस्थान के न्यू वेटलैंड है जो कि बनाने के लिए बोला जा रहा है। समझ गए मेरी बात। दो लेक भी है यहाँ पे, और उन जो मैंने आपको बताया ना ये दोनों लेक है, इसी लेक के आसपास में माइग्रेटरी बर्ड्स है जो कि आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है गाइस, तो हमारे यहाँ पे जब विंटर सेशन होता है तो वहां पे विंटर्स बहुत ज्यादा होते हैं, समर नहीं होते, ठीक है, विंटर्स में आते हैं अपने यहाँ पे, क्योंकि वहां पे जो ठंड पड़ती है वो बहुत ज्यादा होती है हमारे ठंड के कंपेयर के अंदर। तो यहाँ पे हमारे उनके लिए जो है यहाँ पे अपना जो ठंडी है वो उनके लिए एक तरीके से गर्मी है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे एक नोटिफिकेशन जो है मेनार को वेटलैंड बनाने के लिए यहाँ पे आ, किया गया है। यहाँ पे बहुत कंजर्वेशन के काम करे गए, सेडिमेंट्स को, न्यूट्रिशन को बचाना है ना, लेक्स को कंजर्व करना, उसके पॉल्यूशन को रोकना, प्रोटेक्ट करना बायोडाइवर्सिटी को, एनवायरमेंटलिस्ट जो है यहाँ पे उन्होंने भी बहुत काम किया है। समझ गए मेरी बात। तो नाइनटीन सेवेंटी वन के अंदर ईरान के अंदर क्या हुआ था, रामसर कन्वेंशन हुआ था, याद है ना आपको। तो रामसर एक सिटी है ईरान की, वहां पे नाइनटीन सेवेंटी वन में मीटिंग हुई और बोला गया कि दुनिया के अंदर हम लोग जो लेक है, जो आसपास का दलदल का एरिया होता है, जो वेटलैंड होता है, उसको हम लोग कंजर्व करेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे, ताकि क्या हो कि माइग्रेटरी बर्ड्स का भी कंजर्वेशन हो सके और वहां के लोकल जो बर्ड्स हैं, जो स्पीशीज है, उनका भी हम लोग ध्यान रख सके। राजस्थान के अंदर राइट now जो है वो दो वेटलैंड आपको देखने को मिलते हैं, एक तो केलियोदेव है और एक आपके कौन सा है, आ, केवला देव है एक तो, जो कि भरतपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, और एक सांभर है, सांभर ले जो है ना, सांभर सॉल्ट लेक है जयपुर के पचास किलोमीटर के पास में। तो दो ही देखने को मिलते हैं। एक्चुअली के अंदर उदयपुर से जो ये वाला एरिया पड़ता है ना वो पैंतालीस किलोमीटर के आसपास है, मेनार नाम का एरिया, ओके, जहां पे चार साल के अंदर बहुत ही हेल्दी इकोसिस्टम है जो कि बनाया गया था। ठीक है गाइस, लोकली और अगर माइग्रेटरी में मिला लूँ ना तो नियर बाय डेढ़ सौ स्पीशीज है जो कि आपको यहां पर देखने को मिलेगी। समझ गए मेरी बात? चलिए ठीक है, तो ये बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। चलिए कुछ और इंपॉर्टेंट बातों के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं रामसर कन्वेंशन के बारे में। तो जैसा कि आपको मालूम ही है दोस्तों कि रामसर कन्वेंशन जो है वो आपके आर्द्र भूमि यानी कि जो वेटलैंड है उसके लिए ट्रीटी है जो कि करी गई थी। ठीक है गाइस, और इसको दो फरवरी नाइनटीन सेवेंटी वन में साइन किया गया, इसीलिए दो फरवरी को हम लोग वर्ल्ड वेटलैंड डे है जो कि मनाते हैं। पेपर में आता है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया सवाल है। ठीक है गाइस, दो फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे। ठीक है, नाइनटी और एक सौ इकहत्तर कंट्रीज है जो कि इसकी टोटल पार्टीज है, अगर मैं पिछले साल तक की बात करूं तो। टोटल मिला के पूरी दुनिया में चौबीस सौ रामसर साइट्स है जो कि आपको देखने को मिलती है। कितनी है? चौबीस सौ, एक सौ इकहत्तर कंट्रीज के अंदर। पहली जो साइट थी वो थी ऑस्ट्रेलिया का कोबर्ग पेनिनसुला। नाइनटीन सेवेंटी फोर के अंदर जो है कोबर्ग पेनिनसुला को जो है क्या बनाया गया था, रामसर की वेटलैंड साइट के अंदर इंक्लूड किया गया था। सबसे ज्यादा कंट्री की पूछी जाए तो ध्यान रखिएगा सबसे ज्यादा दोस्तों यू के की है एक सौ पचहत्तर। ओके, और मैक्सिको की उसके बाद में एक सौ बयालीस है। बोलीविया जो है उसके पास सबसे ज्यादा एरिया है। अगर मैं बात करूं रामसर प्रोटेक्शन की, तो अगर आप देखोगे तो ये दुनिया में ये देखिए ये सारे जो आपको स्पॉट दिख रहे हैं ना, ये सारे रामसर कन्वेंशन है, इनको सब जगह पे प्रोटेक्शन के तौर पे कवर किया जाता है। अगर आप यू के देखोगे ना तो यू के में अगर आप देखोगे तो आप सबसे ज्यादा आपको यू के में देखने को मिलेगी, समझ गए। हमारे यहाँ पे भी देखोगे अगर आप तो इस एरिया में, इस एरिया में, इस एरिया के अंदर, हमारे कंट्री के अंदर भी आपको कई सारे साइट देखने को मिलेगी। टोटल मिला के मई दो हज़ार बाईस तक की अगर मैं पिछले दो महीने तक की बात करूं तो हमारे यहाँ पे उनचास रामसर साइट्स है जो कि देखने को मिलती है। तो आप देख सकते हैं ये मैप के अंदर, समझ रहे हो, ठीक है। राजस्थान की बात करें तो ये देखिए सांबर हो गया और एक ये केवलादेव हो गया, ये दो है यहाँ पे। तो ये सारे के सारे इंडिया के अंदर आपको ध्यान रखिएगा। लोकटक लेक है, रुद्रसागर लेक है, कहाँ पर है, है ना, सुंदरबन है, भितरकनिका, चिल्का, कुलेरू लेक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये सारे के सारे हमारे रामसर कन्वेंशन साइट के अंदर है। आज के हमारे दोस्तों देश की बात करें तो हमारे यहाँ पे यू पी के अंदर मैक्सिमम दस आपको देखने को मिलेगी। यूनियन टेरिटरी के अंदर लद्दाख के अंदर आपको सबसे ज्यादा है जो कि देखने को मिलेगी, समझ गए। चलिए अब बात करते हैं इंडियन एक्सप्रेस को लेकर। इंडियन एक्सप्रेस की बात करें तो जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, फ्रंट पेज पे तो सारे के सारी कॉमन न्यूज है, ऐसा कुछ भी खास इंपॉर्टेंट नहीं है। जनसत्ता की बात करें तो जनसत्ता के अंदर भी कुछ खास नहीं है। एक, एक न्यूज है जो कि इंपॉर्टेंट है, जो कि है ब्रिटेन। देखो इंडिया के बाहर जो सबसे बड़ा इंडिया का आ, कोई ब्यूटी कॉन्टेस्ट होता है तो उसको बोलते हैं इंडिया वर्ल्ड वाइड कॉन्टेस्ट, समझ गए, मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड दो हज़ार बाईस। तो ये इंडिया के बाहर होता है बेसिकली, लेकिन होता है इंडियंस के लिए है। तो मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड के अंदर जो खिताब जीता गया है वो किसने जीता है? खुशी पटेल ने जीता है। बायोमेडिकल की छात्रा है, ब्रिटेन की बायोमेडिकल की छात्रा है, तो उन्होंने मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड दो हज़ार बाईस का खिताब है जो कि जीता है। ठीक है गाइस, इंडिया के बाहर सबसे लंबे समय तक आयोजित होने वाला सौंदर्य प्रतियोगिता है जो कि ये देख सकते हो। तो इसके अलावा कुछ भी याद करने की आपको जरूरत नहीं है। वॉशिंगटन के अंदर इसको जो है वो ऑर्गेनाइज करवाया गया था। ठीक है, आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है जो कि है आपके, देखो इसकी जो पी डी एफ है वो आपको दो जगह पे मिलेगी। एक तो आपको मिलेगा टेलीग्राम पे मिल जाएगी और दूसरी आपको कहाँ पे, ऐप के अंदर मिल जाएगी, समझ गए। ऐप के अंदर से डाउनलोड कर लिया करो, जो आपकी ऐप है ना otsadda की, उसी के अंदर आपको पी डी एफ का ऑप्शन मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर लिया करो। ऑल राइट, आगे बात करते हैं open network for digital commerce. देखो आज के आप टाइम पे आपको मालूम है कि वॉलमार्ट हो गया, अमेजॉन हो गया, दो अमेरिकन कंपनी है जिसने इंडिया मार्केट के अंदर पूरी तरीके से डोमिनेट डोमिनेंट है जो कि कर रखा है। अब सरकार क्या कर रही है, सरकार खुद भी दोस्तों एक प्लेटफॉर्म लॉन्च कर रही है open network for digital commerce, ताकि कंट्री के अंदर जो डिजिटल ई कॉमर्स स्पेस है ना उसके अंदर सरकार भी अपना कॉन्ट्रीब्यूशन है जो कि कर सके। समझ गए मेरी बात। ये क्या होगा, यहाँ पे सारे प्लेटफॉर्म होंगे, सारे बायर्स होंगे, सारे सेलर्स होंगे। इस तरीके से एक प्लेटफॉर्म है जो कि बनाया जा रहा है ताकि सरकार भी इसके अंदर क्या कर सके, ई कॉमर्स की दौड़ के अंदर है जो कि शामिल हो सके। ठीक है गाइस, तो ये क्या होगा, एक्सेसिबल गवर्नमेंट बैंक प्लेटफॉर्म होगा जहां पे ई कॉमर्स को डेमोक्रेटाइज करने की बात करी जा रही है, जहां पे बाइंग और सेलिंग गुड्स की या सर्विसेज की दोनों एक ही जगह पे है जो कि कर दी जाएगी। ठीक है गाइज, तो अभी तो क्या होता है कि आप स्विगी अपने सॉरी अमेजोन अपने कस्टमर लेके आता है, वॉलमार्ट अपने कस्टमर लेके आता है, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, एक ऐसा प्लेटफॉर्म होगा जहाँ पे बायर और सेलर सारे के सारे होंगे, समझ गए। तो यहाँ पे ऑपरेशन जो है वो जैसे कि किसी भी चीज का कैटलॉग होना, किसी भी चीज का इन्वेंट्री मैनेजमेंट कितना वहां पे स्टॉक के अंदर अवेलेबल है कि नहीं है, ऑर्डर का मैनेजमेंट होना, ये सारे के सारे जो है ये खुद है जो कि करेंगे। तो इससे क्या हो जाएगा, सारे प्लेटफॉर्म का एक्सेस है जो कि आसानी से अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है गाइज, अब यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है, इसके लिए इश्यू क्या है पोटेंशियल, वो ये है कि क्या ये लोग कहां से लेके आएंगे, मतलब साइन अप कहां से लेके आएंगे। आपके आपको मालूम है अमेजोन आपको डील देता है, वॉलमार्ट आपको डील देता है साइन अप करवाने के लिए, लेकिन ये लोग जो है वो कैसे करेंगे, ये एक इसके अंदर बहुत बड़ा चिंता का विषय है कि जनता यहाँ पे सरकार लेके कैसे आएगी, एक साइन अप करवाएगी कैसे, क्योंकि कुछ ना कुछ तो ऑफरिंग करनी पड़ेगी, तो वो एक इश्यू है। आज के टाइम पे तो आप देख सकते हैं कंज्यूमर आता है एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे और वहां पे सामान खरीद लेता है। अब यहाँ पे क्या होगा, सारे ही प्लेटफॉर्म्स होंगे, ठीक है, सारे ही प्रोवाइडर होंगे, तो आपके पास में ऑप्शन भी ज्यादा होंगे। ओपन नेटवर्क मॉडल है जो कि ये बनाया जा रहा है। ठीक है गाइज, चलिए, और छोटे मोटे जो रिटेलर्स है ना उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा ये। इससे क्या हो जाएगा, स्टैंडर्डाइज हो जाएगा सारे ऑपरेशंस और लोगों को सिंगल जगह पे सारी ऑफरिंग है जो कि मिल जाएगी। चलिए आगे बात करते हैं प्रधानमंत्री आवास योजना को लेकर। ठीक है गाइस, प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन। अब देखो क्या है कि सात साल है जो कि हो चुके हैं आवास योजना को, मालूम है ना आपको, हाउसिंग फॉर ऑल दो हज़ार पंद्रह में स्कीम है जो कि लॉन्च करी गई थी कि हर किसी के पास में घर हो और घर भी पक्का वाला हो जिसके अंदर टॉयलेट भी हो। दो हज़ार पंद्रह में लॉन्च करी गई थी, दो हज़ार बाईस तक का बोला गया था कि सबके पास में घर होंगे। दो हज़ार बाईस है जो कि आ चुका है, आधा भी निकल चुका है। तो सात साल है जो कि इस योजना को दोस्तों हो चुके हैं, प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन। अर्बन का मतलब क्या है, शहरों के अंदर है जो कि बात करी गई थी। इसके अंदर यह था कि आपके किचन होगी, इलेक्ट्रिसिटी होंगे, टॉयलेट होंगे, फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, सिक्योरिटी होगी, बेटर क्वालिटी ऑफ लाइफ होगी, वुमेन एम्पावरमेंट होगा। तो इन फीचर के साथ में इसको लॉन्च है जो कि किया गया था। ओके चलिए, तो इस स्कीम का दूसरा नाम क्या था, हाउसिंग फॉर ऑल है जो कि रखा गया था। मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग और अर्बन अफेयर के अंडर में इसको लॉन्च किया गया। इसके अंदर क्या किया गया था कि जिनके पास में घरों की कमी है, हालांकि इसमें काफी सारे घर बनाए भी गए, ऐसी बात नहीं है, टारगेट तो देखो अचीव नहीं हुआ, लेकिन आ, काफी सारे घर जो है वो इसके अंदर बनाए गए। आपको मालूम होगा कि जो भी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है, जिनकी एनुअल इनकम तीन लाख रुपए तक है, उनको क्या यहाँ पे हेल्प है जो कि अवेलेबल करवाई जाती है। ओके, एक तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया था। एक तो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जिनकी तीन लाख रुपए सालाना इनकम है, एक लो इनकम ग्रुप जिनकी छह लाख रुपए, और साथ में एक मिडिल इनकम ग्रुप जिनकी सालाना इनकम अट्ठारह लाख रुपए तक है। तो इनको जो है ना एक तो लोन की फैसिलिटी भी मिलना और साथ में वहां पे डेढ़ लाख रुपए तक की सब्सिडी मिलना, ये दो बेनिफिट है जो कि इस स्कीम के तहत दिए गए थे। समझ गए मेरी बात? तो यहाँ पे बोला गया था कि जो जमीन है ना हम उसको एक तरीके से रिसोर्स के तौर पे काम में लेंगे, घर बनाएंगे ताकि लोग झोपड़पट्टी में ना रहे। आज के टाइम पे अगर आप कभी स्लम में नहीं गए हो तो जाके देखोगे तो लाइफ बहुत ही ज्यादा मुश्किल है यार, बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। मतलब आपको पता लगेगा अगर आप देखोगे ना तो काफी मुश्किलों से जो है आ, मतलब वो अपना टाइम निकालते हैं। तो यहाँ पे देखिए छह लाख तक का साढ़े छह परसेंट पे लोन मिल रहा है, नौ लाख तक का चार परसेंट पे और तीन परसेंट के अंदर बारह लाख तक का लोन है। सब्सिडी है जो कि यहाँ पे मिल रही है, सब्सिडी ऑफ सब्सिडी मिलेगी तीन परसेंट अगर आपका लोन का अमाउंट बारह लाख रुपए है तो। मान लीजिए आठ परसेंट पे लोन मिला तो तीन परसेंट की सब्सिडी हो गई, वो पैसा है जो कि आपका बच जाएगा मतलब। ठीक है गाइज, चलिए तो सेंट्रल ने भी यहाँ पे पैंतीस परसेंट जो है वो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर बनाने के लिए बोला गया था और सेंट्रल भी इसके अंदर क्या करता है, मदद करता है। तो ये योजना थी, ठीक है, ये बाकी तो मैं आपको बता चुका हूं। तो ऑल राइट, आगे बात करते हैं जो कि national air quality resource framework. देखो क्या हुआ है कि रिसेंटली गवर्नमेंट के जो प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर है उन्होंने क्या किया, इनॉग्रेट किया national mission on national air quality resource framework of India. Okay, national mission on national air quality, यानी कि एयर क्वालिटी को इंप्रूव कैसे किया जा सकता है उसको लेकर एक फ्रेमवर्क है जो कि यहाँ पे लॉन्च किया गया। किसके द्वारा? प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर के द्वारा। जल्दी से बताइए मुझे कि प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर हमारे देश के कौन है, है ना, जल्दी से आंसर करिए मुझे। चलिए ठीक है, इसमें क्या होगा कि जो भी प्राइवेट सेक्टर होंगे, उनके जो स्टार्टअप्स होंगे जो कि एयर पोल्यूशन के ऊपर काम कर रहे हैं, जो कि हेल्प कर रहे हैं, उनको यहाँ पे प्रमोट किया जाएगा, उनके साथ में मिलकर जो है वो रोकने की कोशिश करी जाएगी। इस तरीके से छह थीम है, पांच थीम है थीम है जो कि यहाँ पे बनाई गई है। इन पांच थीम के ऊपर है जो कि काम किया जाएगा। समझ गए मेरी बात? इसके अराउंड है जो कि ये योजना को लॉन्च किया जाएगा। यहाँ पे हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जो आपके एयर पोल्यूशन के जो पॉल्यूटेंट है वो कौन कौन से होते हैं, पेपर में पूछते हैं तो आपको ध्यान रखिएगा। पर्टिकुलेट मैटर दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओजोन थ्री, ओजोन जो है आपका ओ थ्री, ओ थ्री जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड, तो ये चार नाम ध्यान रखिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट एयर पोल्यूटेंट माने जाते हैं। पर्टिकुलेट मैटर हो गया, ओजोन हो गया, सल्फर और नाइट्रोजन के डाइऑक्साइड हो गए। समझ गए? ये चार नाम ध्यान रखिएगा, पेपर में पूछते हैं। ओके गाइस, कार्डियोवास्कुलर और रेस्पिरेटरी डिजीज है जो कि ये होते हैं, करते हैं। ये सारे के सारे कई सारी योजनाएं हैं जो कि इनिशिएटिव सरकार के द्वारा चलाई गई और है ना बी एस के बी एस सिक्स है जो कि लाने की बात करी गई है, एयर क्वालिटी को मॉनिटर करना, क्वालिटी इंडेक्स लॉन्च किया गया है, है ना, प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना लॉन्च करी गई है ताकि एल पी जी सिलेंडर यूज कर सके। तो ये बहुत सारी योजनाएं भी सरकार के द्वारा लॉन्च करी गई। आगे बात करते हैं चाइल्ड गाइडलाइंस को लेकर। देखो आपने को मालूम होगा कि आज के टाइम पे बहुत सारे ऐसे मूवीज बनती है, बहुत सारे ऐसे एड्स बनते हैं जिसके अंदर बच्चों को लिया जाता है। अब बच्चों को ले लिया जाता है, लेकिन कई बार तो क्या होता है मोटिवेटिंग वाला वीडियो होता है, लेकिन कई बार क्या होता है बहुत गलत गलत वीडियोज भी जो है वो बच्चों के साथ में शूट करे जाते हैं। छोटा बच्चा है उसको फोर्स कर रहे हो आप कोई भी एक्टिंग करने के लिए, कोई भी काम करने के लिए, है ना, रोने के लिए, कोई भी चीज़ के लिए, मतलब तो ये चीज़ बिल्कुल भी सही नहीं है ना। ओके, चाइल्ड अगर एक्टर है या चाइल्ड आर्टिस्ट होते हैं, वैसे तो खैर बहुत सारे बच्चे बचपन से ही आर्टिस्ट बहुत ज़बरदस्त होते हैं एक्टिंग करने के लिए, तो आपने जो मूवीज़ में देखे होंगे ना इमीडिएटली वो वाले बच्चे होते हैं। ओके, तो बचपन से ही जो है उनके अंदर ये एक क्वालिटी जो है वो नज़र आ जाती है, मतलब कि ये बहुत बढ़िया एक्टिंग करता है, तो चाइल्ड आर्टिस्ट उनको अपन कहते हैं। अब क्या है कि थोड़ी सी गाइडलाइन जो है वो लाई गई है ताकि बच्चों को ध्यान रख सके। इसके लिए क्या होगा कि अगर आप कोई भी कमर्शियल शूट कर रहे हो या कोई भी प्रोडक्शन हाउस आपका है, अगर आप कोई भी बच्चे को शूट कर रहे हो तो आपको पहले वहां का जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है ना उससे परमिशन लेनी पड़ेगी। ये नया रूल है जो कि अभी रिसेंटली लाया गया है, National Commission for the Protection of the Child Right, उनके द्वारा एक गाइडलाइन है जो कि जारी करी गई है, ड्राफ्ट करी गई है, जो कि एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के लिए है। तो बोला गया है कि कोई भी प्रोडक्शन हाउस है, कमर्शियल इवेंट हो रहा है जिसमें बच्चे की रिक्वायरमेंट है, तो आपको परमिशन है जो कि पहले डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से लेनी पड़ेगी कि कहां पर ये एक्टिविटी परफॉर्म करी जा रही है, किसके साथ में करी जा रही है। समझ गए? अगर कोई वायलेशन करता है तो उसके लिए जेल का भी प्रावधान रखा गया है और साथ में यहाँ पे फाइन भी जो है वो रखा गया है। तो इसके अंदर सारे टीवी प्रोग्राम आ गए, है ना, reality show, serial, news channel, सब कुछ इसके अंदर इंक्लूड हो गया है। ओके, टीवी सीरियल तो आपने देखे होंगे, उसमें तो बहुत ही ज्यादा मतलब कुछ भी चला देते हैं, कुछ भी, है ना। गोरिल्ला आ रहा है, गोरिल्ला को प्यार हो गया है, गोरिल्ला बंदूक उठा के घूम रहा है। <laughs> बहुत ही मतलब यार हद, इतने हद लेवल के बनाते हैं कई जगह तो। मंथली करंट अफेयर भी मैं करवा दूंगा यार, don't worry, monthly current affair करवा दूंगा और जितने दिन का भी जो मिस हुआ है ना वो भी करवा दूंगा, don't worry. चलो ठीक है, अभी तक का पिछले वीक का जो जो पिछले आपके दस दिन का जो अभी हाँ रह गया है ना, उसको मैं वन लाइनर लेके आऊंगा, उसके अंदर आपको पूरा कवर करवा दूंगा, चिंता मत करो, ठीक है गाइस। कई सारे हमारे संविधान के अंदर भी फंडामेंटल राइट्स है जो कि बच्चों को मिले हुए हैं, जैसे कि आर्टिकल इक्कीस तो सभी के लिए है, right to life, okay, right to privacy, उसके अलावा राइट टू इक्वालिटी चौदह, right to right against discrimination article पंद्रह, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन तेईस और चौबीस, और साथ में फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन छह से लेकर चौदह साल तक के बच्चों के लिए, जिसको हम कहते हैं आर टी ई, जो कि आर्टिकल इक्कीस ए के अंदर है, जो कि इंक्लूड किया जाता है। समझ गए मेरी बात? आगे बात करते हैं कार्ड टोकनाइजेशन को लेकर। देखो अभी होता क्या है, आर बी आई ने जो है ना वो टाइमलाइन को बढ़ा दिया है तीन महीने के लिए।
तीस सितंबर दो हज़ार बाईस तक के लिए कर दिया है टोकनाइजेशन करवाने के लिए। अब आप बोलोगे सर ये टोकनाइजेशन होता क्या है? देखो अभी प्रॉब्लम क्या होती है कि आप किसी को पेमेंट करने के लिए कार्ड देते हो, कोई सा भी कार्ड हो सकता है, डेबिट हो या फिर आपका क्रेडिट हो, वो उसके इंफॉर्मेशन अपने पास में रखता है, फिर आपको ट्रांजेक्शन करने के लिए अलाउ करता है। तो कुल मिला के आपके कार्ड की जो इन्फॉर्मेशन है वो सारी चली जाती है, समझ गए। इसी वजह से आपके पास में क्रेडिट कार्ड के और बहुत सारे जो है वो फोन आते रहते हैं, क्योंकि आपके नंबर और आपके कार्ड डिटेल बहुत जगह पे घूमती रहती है। तो इस तरीके की प्रॉब्लम को अवॉइड करने के लिए आर बी आई ने बोला था कि टोकनाइजेशन एक लेके आ जाओ। टोकनाइजेशन से क्या होता है कि टोकन मिलता है मर्चेंट को, वो आपको बताता है, आप उसको इन्फॉर्मेशन देते हो, तो आपकी कोई भी कार्ड की जो डिटेल है ना वो सामने वाले के पास में नहीं जाती है। समझ गए मेरी बात? तो ठीक है, तीन महीने का टोकनाइजेशन क्या होता है, ये रिप्लेसमेंट होता है आपका डेबिट कार्ड और आ, और आपके क्रेडिट कार्ड का। तो इसके अंदर क्या है, एक ऑल्टरनेट कोड बनाया जाता है जिसको हम लोग कहते हैं टोकन। ये कॉम्बिनेशन होता है कार्ड का, ठीक है गाइस। ये जो टोकनाइज कार्ड है ये बहुत ज्यादा सेफ माना जाता है और इसके अंदर कोई भी डिटेल किसी के साथ में शेयर है जो कि नहीं होती है। नॉर्मली अभी जो हम लोग काम करते हैं उसको अपन बोलते हैं card on file. Card on file के अंदर ये होता है कि फाइल होती है आपके कार्ड के अंदर, तो आपकी इन्फॉर्मेशन जो है वो मर्चेंट के पास में चली जाती है जब भी आप पेमेंट करते हो। समझ गए मेरी बात? तो करंटली जो आपका सोलह डिजिट का जो नंबर है वो आपका स्टोर है जो कि कर लिया जाता है कोई भी रिटेलर के द्वारा, है ना। तो ऐसी ना स्थिति की जरूरत ना पड़े उसी लिए की वजह से टोकनाइजेशन है जो कि लाया गया था, है ना, linking card data to a token. Alright, आगे बात करते हैं। इसके अलावा तो कुछ खास में इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट है परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट है यार ये। अब इस पे बताया गया है कि कोई से भी राज्य के कौन से ऐसे डिस्ट्रिक्ट है जहां पे स्कूल्स की परफॉर्मेंस बेहतर है, समझ गए। तो department of school education and literacy जो है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर में, उन्होंने सेंट्रल का पहली बार ऐसा परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स है जो कि डिस्ट्रिक्ट के लिए जारी किया है दो हज़ार अठारह उन्नीस और उन्नीस बीस, ये देख सकते हो आप, दो साल का लॉन्च किया है। समझ गए मेरी बात, है ना। और अभी पिछले साल जो है उन्नीस से लेकर बीस का वाला अप्रूवल है जो कि स्टेट और सिटीज के लिए मिला था। अब यहाँ पे क्या है कि ओवरऑल स्कोर की बात करी गई है, नब्बे परसेंट से ज्यादा कितने डिस्ट्रिक्ट ने स्कोर किया है, तो हमारे देश में कोई से भी डिस्ट्रिक्ट ने नब्बे परसेंट से ज्यादा ओवरऑल स्कोर उसका नहीं मिला है। इसके अंदर जो पैरामीटर रखे गए हैं वो ये सारे पैरामीटर रखे गए कि बच्चे का लर्निंग आउटकम कैसा है, कितना उसने सीखा है, क्लासरूम कैसा है, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, स्टूडेंट का एनरोलमेंट रेशियो कैसा है, safety, protection, digital learning, governance, ये सारे के सारे पैरामीटर है जो कि ग्रेडिंग इंडेक्स में इंक्लूड करे गए हैं। और इसमें बताया गया है कि कितना परसेंट स्कूल है जो कि डिस्ट्रिक्ट है जो कि कौन सी कैटेगरी में इंक्लूड करे गए हैं। तो इक्यासी से नब्बे परसेंट भी बात करोगे तो तीन ही डिस्ट्रिक्ट अवेलेबल है इसमें, सिर्फ तीन ही डिस्ट्रिक्ट है जो कि इक्यासी से लेकर नब्बे परसेंट के बीच में है। अगर आप देखोगे तो मैक्सिमम आपको पचास से लेकर सत्तर परसेंट के बीच में डिस्ट्रिक्ट है जो कि आपको देखने को मिलेंगे। समझ गए। ये ओवरऑल स्कोर है। डिजिटल लर्निंग स्कोर के अंदर भी सिर्फ आठ ही डिस्ट्रिक्ट है जो कि अस्सी परसेंट तक है, है ना।
ऑल राइट, चलिए तो अभी बेस्ट तीन अगर डिस्ट्रिक्ट के बारे में मैं बात करूं जो कि जिन, जिनका ओवरऑल स्कोर इक्यासी से नब्बे परसेंट के बीच में है, तो तीन डिस्ट्रिक्ट है, एक तो सीकर है, एक झुंझुनू है और एक जयपुर है। तीनों ही दोस्तों राजस्थान के अंदर है। तो राजस्थान के तीन ऐसे डिस्ट्रिक्ट जो कि इंडिया में जिन्होंने टॉप किया है परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स डिस्ट्रिक्ट के अंदर, एजुकेशन के अंदर, तो वो है आपका सीकर, झुंझुनू और जयपुर। सीकर झुंझुनू तो बहुत फेमस है आपके आर्मी के लिए, रिक्रूटमेंट के लिए। सीकर झुंझुनू में आपको मैक्सिमम बच्चे गवर्नमेंट जॉब में देखने को मिलेंगे और अगर आप देखोगे गवर्नमेंट जॉब में भी कौन से, तो टीचर बहुत सारे मिलेंगे और साथ में आपके आर्मी के अंदर जवान सीकर झुंझुनू के बहुत सारे मिलेंगे, है ना। तो प्रिपरेशन बहुत ज़्यादा, बहुत हर बच्चा जो है वो पढ़ाई के अंदर काफ़ी बेटर है, मतलब एक ये कल्चर है मतलब प्रिपरेशन करने का सीकर झुंझुनू के अंदर। चलिए ठीक है गाइस, तो यही बोला गया है। इसके अलावा तो खैर कुछ खास इसके अंदर इंपॉर्टेंट नहीं है जो मैंने आपको बातें बताई है। इसमें टोटल वेटेज जो है वो छह सौ पॉइंट का रखा गया है। तिरासी इंडिकेटर्स है जो कि इसके अंदर टोटल मिला के रखे गए हैं। तिरासी इंडिकेटर्स को छह कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया गया है जो मैंने अभी अभी आपको बताया है। तो इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर है जो कि बनाया गया है। समझ गए मेरी बात? तो आप देखोगे उत्कर्ष ग्रेड बोला गया है, इसको नाम जो दिया गया है वो ये दिया गया है उत्कर्ष ग्रेड दो हज़ार उन्नीस बीस, जिसमें सीकर, झुंझुनू और जयपुर ये तीनों जो है डिस्ट्रिक्ट इसके अंदर टॉप के ऊपर है। लोवेस्ट की बात करें तो लोवेस्ट कौन से है? आसाम का है साउथ सलमारा, अलीजपुर है मध्य प्रदेश का, और नॉर्थ गारो हिल्स और साउथ गारो हिल्स है मेघालय का, तो और साथ में आपके त्रिपुरा का एक कोवाई करके एरिया है। तो ये सबसे लोवेस्ट स्कोर है जो कि इन जगहों का देखने को मिला है, है ना। तो हो सकता है, उम्मीद करते हैं कि पिछली अगली बार जो है इन सबका परफॉर्मेंस जो है वो काफी बेटर होगा। प्रोग्रेस के बारे में बात करें तो अति उत्तम कैटेगरी की अति उत्तम कैटेगरी कौन सी है? जिन्होंने प्रोग्रेस करी है। तो प्रोग्रेस के अंदर उनचास से अभी डिस्ट्रिक्ट कितने हो चुके हैं? छियासी हो चुके हैं। तो रिमार्केबल इंप्रूवमेंट है जो कि कई जगह पे देखने को मिला है, समझ गए। इसके अलावा और भी सरकार ने जो इनिशिएटिव लॉन्च करे एजुकेशन में वो है नई एजुकेशन पॉलिसी, समग्र शिक्षा, प्री स्कूल से क्लास ट्वेल्थ तक को सारे बच्चों को इंक्लूड करने के लिए इसको लॉन्च किया गया, और मिड डे मील स्कीम तो आप सभी को मालूम ही है जिसके अंदर फूड दिया जाता है। ठीक है गाइस, तो ये था आज का आपका important session. Smile for all society dot O R G की वेबसाइट पर जाके वॉलंटियर का फॉर्म जरूर फिल करिएगा। अगर आप महाराष्ट्र से हैं तो काफी सारे वॉलंटियर्स की रिक्वायरमेंट है वहां पे, तो ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है गाइस, आज का पहला सवाल है जो कि आपको बताना है कौन से तीन जिले हैं जो कि जिन्होंने पीजीआई डिस्ट्रिक्ट रिपोर्ट के अंदर टॉप किया है। अगला सवाल है आपका मो बस सर्विस, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मो बस सर्विस जो है यू एन का पब्लिक सर्विस अवार्ड कौन से राज्य को मिला है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, है ना, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है इसलिए कवर करवा दिया। Open network for digital commerce कौन से कंट्री के द्वारा लॉन्च किया गया? नेक्स्ट है हेडक्वार्टर आई you C N का कहां पर देखने को मिलता है? तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही guys, thank you everyone, good bye.